Audio Jungle.
Good morning. Latest update और बहुत बड़ी खुशी की खबर ये है कि अब भारत का दबदबा पूरे विश्व पर महसूस किया जा रहा है। महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत के प्रभुत्व और वर्चस्व को देखते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को G-7 विकसित देशों का समूह में शामिल करने का फैसला लिया है, जो भारत की एक बहुत बड़ी कूटनीतिक जीत है। तो आइए देखते हैं इस संबंध में पूरा लेटेस्ट अपडेट। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो आपको लगातार मिलती रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है लेटेस्ट अपडेट 31 मई 2020 8:08 AM Washington agency. अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ये संकेत दिया है कि विकसित देशों के समूह G-7 के सदस्य देशों का विस्तार किया जाएगा। इसमें भारत का नाम भी शामिल होगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के लिए ये काफ़ी अहम है। इस मंच के जरिए अब भारत की साझेदारी विकसित देशों के साथ होगी। इससे वैश्विक स्तर पर भारत का दबदबा बढ़ेगा। ये भारत के लिए एक बड़ी कूटनीतिक जीत है। हालाँकि कोरोना महामारी के चलते राष्ट्रपति ट्रंप ने G-7 की होने वाली बैठक को टाल दिया है। राष्ट्रपति ने शनिवार को कहा है कि समय की मांग है कि इस समूह का विस्तार किया जाए। उन्होंने कहा कि G-7 का स्वरूप काफ़ी पुराना हो चुका है। तो आइए अब जानते हैं कि क्या है G-7, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या है इसकी भूमिका और भारत के शामिल होने पर कैसे बदलेंगे समीकरण। तो चलिए वीडियो आगे देखते हैं। लेकिन अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करके और अपने सभी ग्रुप्स में सभी फ्रेंड्स को इसे शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं कि क्या है G-7। तो देखिए G-7 जो है ये सात सदस्य देशों का संगठन है। इसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका इसके सदस्य देश हैं। शनिवार को राष्ट्रपति ट्रंप ने इसके विस्तार का प्रस्ताव रखा है। इस विस्तार में दक्षिण एशिया के दो मुल्कों भारत और दक्षिण कोरिया को शामिल किया जाएगा। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और रूस को भी इस संगठन का सदस्य बनाने की बात ट्रंप ने कही है।
सबसे मेन बात यह है कि ट्रंप के इस फैसले से चीन और पाकिस्तान की किरकिरी हुई है। राष्ट्रपति ट्रंप का ऐलान उस वक्त हुआ है जब कोरोना महामारी में WHO की भूमिका की जांच को लेकर भारत और ऑस्ट्रेलिया ने अमेरिका का खुलकर समर्थन किया है। आखिर क्या है G-7? G-7 दुनिया की सात सबसे बड़ी कथित विकसित और उन्नत अर्थव्यवस्था वाले देशों का समूह है। इसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, Britain, America शामिल है। इसे ग्रुप ऑफ सेवन भी कहते हैं। ये समूह लोकतांत्रिक मूल्यों में आस्था रखता है। स्वतंत्रता और मानवाधिकारों की सुरक्षा, लोकतंत्र और कानून का शासन, समृद्धि और सतत विकास इसके प्रमुख सिद्धांत हैं। प्रारंभ में ये छह सदस्य देशों का समूह था। पहली बैठक वर्ष 1975 में हुई थी। 1976 में कनाडा भी इस समूह का सदस्य बन गया। तो इस तरह से ये G-7 बन गया। G-7 देशों के मंत्री और नौकरशाह आपसी हितों के मामले पर चर्चा करने के लिए हर वर्ष मिलते हैं। शिखर सम्मेलन में अन्य देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधियों को भी भाग लेने के लिए आमंत्रित किया जाता है और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया जा चुका है। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। भारत के G-7 में शामिल होने पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की भूमिका बहुत अधिक बढ़ जाएगी और एश, एशिया में जो है भारत का वर्चस्व, भारत का प्रभुत्व भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड्स में सभी को शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.